चैप्टर नाइन की क्विक रिवीजन करते हैं, जो कि सीबीएसई बोर्ड प्रिपरेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये चैप्टर आपको पूरा नहीं आ रहा है इस बार। तो इस चैप्टर का नाम है आनुवांशिकता एवं जैव विकास। तो आनुवांशिकता पूरा आएगा इसमें। तो सबसे पहले हम जानते हैं, जैसे हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था कि जनन के दौरान जो संतान उत्पन्न होती है, वो जनक की संतान एक दूसरे से हूबहू हमारी शक्ल नहीं मिलती है, लेकिन उनके माता पिता एक दूसरे से नहीं मिलते, इसलिए विभिन्नताएँ होती हैं उन बच्चों के अंदर। और साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि बहुत सारे लक्षण माता पिता की बजाय दादा दादी या नाना नानी से भी मिलते हैं, क्योंकि माता पिता के अंदर जो गुणों, गुण हैं उनके बच्चों में जाना आनुवंशिकता कहलाता है। मतलब हेरिडिटरी क्या है, पेरेंट्स के जो जीन्स हैं, जीन्स वो हेरिडिटरी कैरी करते हैं, जितने भी विशेषताएं होती हैं, जितने भी गुण होते हैं वो पेरेंट्स बच्चों के अंदर जाते हैं। लेकिन जो पेरेंट्स हमारे हैं वो नाना नानी या दादा दादी की गुणों को भी कैरी करते हैं। तो कई बार क्या होता है कि माता पिता के गुण ना आके दादा दादी या नाना नानी के भी हेरिडिटरी हो जाता है। तो उस विभिन्नताओं को अध्ययन करने के विज्ञान की शाखा को आनुवंशिकी कहते हैं। आनुवंशिकी का सबसे पहले योगदान जो दिया था वो थे मेंडल नाम के साइंटिस्ट। और मेंडल नाम के वैज्ञानिक ने सबसे पहले जो एक्सपेरिमेंट किया था वो मटर के पौधे पे किया था। ये ध्यान देने वाली बात है, क्योंकि वो देखना चाहते थे कि किस प्रकार एक पेरेंट के गुण उनके बच्चों में जाते हैं या वंशागत होते हैं या हेरिडिटरी होते हैं, और उन्होंने मटर के पौधे का चयन का चयन किया इस चीज़ को जानने के लिए। अब कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि मटर के पौधे का ये चयन क्यों किया, उसका कारण क्या था। तो मेंडल ने मटर के पौधे का चयन इन कारणों से किया। सबसे पहले जो मटर के पौधे में अलग अलग लक्षण होते हैं, विकल्पी लक्षण स्थूल रूप से दिखाई देते हैं, उसको माइन्यूटली हम देख सकते हैं। दूसरा, जो मटर का पौधा है उसका जीवन काल छोटा होता है, इजीली उसको स्टडी किया जा सकता है कम समय में। तीसरा, वो सब परागण है, एक ही पौधे के अंदर है पुंकेसर और सब परागण के अंदर पुंकेसर और स्त्रीकेसर एक ही उसके अंदर होते हैं, और कृत्रिम विधि से हम पर परागण भी उसका कराया जा सकता है। चौथा पॉइंट है, एक ही पीढ़ी में अनेक बीज बनाता है ये मटर का पौधा, तो उसको स्टडी करना, उसकी वेरिएशंस देखना मेंडल के लिए आसान था, इसलिए उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को चुना। अब मेंडल ने जो नियम दिए इसमें सबसे पहला है वंशागति का नियम। मतलब माता पिता दोनों ही समान मात्रा में जो जीन्स है वो कैरी करते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, आनुवंशिक पदार्थ है, वो अपनी संतान में स्थानांतरित करते हैं। दूसरा, मानव शरीर की हर एक कोशिका के केंद्र में गुणसूत्र पाए जाते हैं जिनको हम क्रोमोसोम्स कहते हैं, और क्रोमोसोम्स डीएनए से बनते हैं। डीएनए का जो फुल फॉर्म है वो है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। ये वाला कई बार आ जाता है, डीएनए की फुल फॉर्म बताइए। तो क्रोमोसोम डीएनए से बनते हैं, और जो जीन हैं, जीन होते हैं जो मानव शरीर की हर कोशिका के अंदर, वो डीएनए का हिस्सा होते हैं। और मानव में जो जीन हमेशा जोड़े में पाए जाते हैं, वो पेयर में रहेंगे और दो विकल्पी लक्षणों को दर्शाते हैं, और एक लक्षण प्रभावी होता है, एक दूसरा अप्रभावी होता है।
तो अतः हम कह सकते हैं कि जो जीन है वो आनुवांशिकता की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। अगर आपसे पूछे कि किसके कारण माता पिता के जो गुण है वो बच्चों के अंदर जाते हैं तो वो हमारे जीन होते हैं जो कि डीएनए में प्रेजेंट होते हैं, डीएनए के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं। तो इस तरीके से वो जीन से पेरेंट से बच्चों के अंदर कैरी फॉरवर्ड होते हैं और इसी को हम हेरिडिटी आनुवांशिकी विज्ञान कहते हैं। इसके अंदर नेक्स्ट आता है कि कैसे इन गुणों को दो विकल्पी जो गुण हैं, एक प्रभावी है दूसरा अप्रभावी है। मेंडल ने कैसे सिद्ध किया? उन्होंने चार चीज़ों को हम ले सकते हैं इसमें अलग अलग विकल्प, एक प्रभावी हो सकता है, एक अप्रभावी। लक्षण है चार के आधार पे ले सकते हैं, जैसे पौधे का आकार लिया हमने तो वो पौधा अगर प्रभावी लक्षण लिया माना तो लंबा है, उसके उल्टा प्रभावी लक्षण बोना हो जाएगा। अगर बीज का रंग है पीला है तो हरा हो सकता है प्रभावी। बीज का आकार माना कि गोल प्रभावी है, कि गोल के चांसेस ज़्यादा हैं तो झुर्रीदार अप्रभावी है। फूल का रंग भी हम इसमें ले सकते हैं। तो दो विकल्पी लक्षण इन चारों में से कोई भी लिया जा सकता है और उसको हम आगे स्टडी कर सकते हैं। तो ये बैंगनी और सफ़ेद हो सकता है। अब कुछ टर्म्स हैं जिनको परिभाषित करना ज़रूरी है, इसको आप कर सकते हो, दो या तीन नंबर के अंदर आ सकता है ये कि आनुवांशिकता क्या है, विभिन्नता का कैसे होती है, आनुवांशिकी क्या है। आनुवंशिक विज्ञान का वो हिस्सा है जिसमें हम माता पिता के जो गुण हैं बच्चों के अंदर जाते हैं उसको स्टडी करते हैं, उसे आनुवंशिकी कहते हैं। आनुवंशिकी के जनक कौन है? तो मेंडल का जो हमने अभी अभी एग्जाम्पल दिया, उन्होंने प्रयोग में मटर के पौधे को क्यों चुना, तो very important question, three three marks के, इसको आप स्टडी करेंगे। उसके बाद हम देखते हैं कि मेंडल ने कैसे अपने एक्सपेरिमेंट को एक मुकाम तक पहुंचाया, कैसे उन्होंने प्रभावी या प्रभावी लक्षणों को यूज़ किया। इसके अंदर हम एक दो तरह का हाइब्रिड होता है, एक होता है मोनो हाइब्रिड, एक होता है डाई हाइब्रिड या एकल और द्विसंकरण की बात करते हैं। तो यहाँ पर एकल है, इसमें इसका मतलब क्या है कि जो मटर के दो पौधे लिए उनकी एक जोड़ी विकल्प लक्षणों के बीच होने वाला जो क्रॉस संकरण है उसको एकल है, क्योंकि यहाँ पे एक एक लक्षण लिया गया है और जनक पौधे में एक लंबा पौधा लिया और दूसरा बोना पौधा लिया है। लंबा है वो प्रभावी है और बोना है वो अप्रभावी है। तो एकल संकरण के अंदर एक लक्षण लेते हैं, उसके अपोजिट दूसरा उसका है प्रभावी लक्षण बन जाता है। तो हमेशा ये गैमेट्स होते हैं वो पेयर में होते हैं, जो पहले भी बताया। लंबा पौधा है तो कैपिटल टी कैपिटल टी, बोना पौधा है तो स्मॉल टी स्मॉल टी। अब इनका कृत्रिम विधि के द्वारा परपरागण कराया गया तो सारे पौधे क्या देखे पहली पीढ़ी के अंदर कि सभी के सभी पौधे लंबे पाए गए, उसमें कैपिटल टी कैपिटल टी है। तो capital T capital T small T first पीढ़ी के अंदर सभी पौधे लंबे थे, लेकिन उन्होंने फिर उनका स्वपरागण कराया। मतलब जैसे अगर लंबा पौधा लिया कैपिटल टी कैपिटल टी, एक छोटा पौधा है बोना पौधा है, इसके जो गैमेट्स बनेंगे वो कैपिटल टी कैपिटल टी, इसके गैमेट्स बनेंगे स्मॉल टी स्मॉल टी। जब इनका परपरागण कराया गया, परपरागण क्रॉस पॉलिनेशन कराया गया, तो इसके अंदर चार ऑप्शंस दिखे और वो चार ऑप्शंस में अगर इस टी को हम इस टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी, इस टी को इस टी से कैपिटल टी स्मॉल टी, इसी तरीके से दूसरे टी के साथ। तो आपने देखा कि जो एक भी पेयर में से अगर एक भी कैपिटल आता है तो वो प्रभावी लक्षण है। तो ये भी लंबा, ये भी लंबा, ये भी लंबा, चारों के चारों पौधे जो फर्स्ट पीढ़ी में देखे गए वो सारे के सारे लंबे थे। फिर उन्होंने क्या किया, उन्हीं पौधों को लिया, कैपिटल टी स्मॉल टी, उसका क्रॉस पॉलिशन सेल्फ पॉलिनेशन कराया गया, सब परागण कराया गया। तो इसके अंदर जो गैमेट्स बने वो कैपिटल टी स्मॉल टी, इसके गैमेट्स हो जाएंगे कैपिटल टी स्मॉल टी, और इसको इस टेबल में रख दिया, ये वाली टेबल है। लेफ्ट हैंड साइड में भी कैपिटल टी स्मॉल टी और ये कैपिटल टी स्मॉल टी, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो आपने देखा कि इस तरीके से ये आ जाएंगे पेयर में। तो पेयर में आने के बाद ये जो कैपिटल टी कैपिटल टी का मतलब है लंबा पौधा, कैपिटल टी स्मॉल टी का मतलब है लंबा पौधा, ये भी लंबा पौधा, और ये स्मॉल टी स्मॉल टी है, तो इसका मतलब एक बोना पौधा आया। तो यहाँ पे दूसरी पीढ़ी के अंदर लक्षण देखे गए कि जो पेरेंट्स एक बोना है और एक एक पीढ़ी में अगर प्रभावी नहीं होता है वो लक्षण, तो दूसरी प्रभावी में ज़रूर दिखाई देता है। अब यहाँ पे जो फिनोटाइप्स हैं इसमें तीन पौधे लंबे हैं और एक पौधा छोटा है, ये लास्ट में हमने कंक्लूजन निकाला फिनोटाइप्स में। और जीन्स के आधार पर अगर हम देखें तो जो जीन्स हैं वो कैपिटल टी कैपिटल टी एक है, स्मॉल टी स्मॉल टी दो है और एक है। इस तरीके से हम जीन्स के आधार पर देख सकते हैं। ओवरऑल फिनोटाइप मतलब किस तरह के वो पौधे दिखाई दिए वो हम कंबाइन करके लिखते हैं। जीनोटाइप्स में जीन्स के आधार पर एक भी प्रभावी अप्रभावी जो पेयरिंग है उसके आधार पर उनको लिखा जाता है। अब यहाँ पर क्या देखा गया, इसका कंक्लूजन क्या निकला, जो एफ वन संतति है, पहली जो जनरेशन है फर्स्ट पीढ़ी में सभी पौधे लंबे थे और कोई भी पौधा बीच की ऊंचाई का नहीं था, मतलब मीडियम नहीं था, या तो लंबे होंगे या बोने होंगे। दूसरी पीढ़ी में क्या देखा कि उसमें वन बाई जो थ्री बाई फोर्थ पौधे हैं वो लंबे हैं और वन बाई फोर्थ पौधे छोटे हैं, मतलब एक पौधा छोटा है चार में से और चार में से तीन पौधे लंबे हैं। तो इनका फिनोटाइप अनुपात हो गया तीन लंबे और एक छोटा, और जीनोटाइप हो गया एक लंबा दो फिर लंबे लेकिन जीन्स अलग अलग हैं और एक छोटा, तो one is to two is to one. इस तरीके से मेंडल ने फर्स्ट ये एक्सपेरिमेंट किया मटर के पौधे पे। तो यहाँ पर निष्कर्ष के लिए क्या हो सकता है, इसमें आप देख सकते हो क्वेश्चंस, क्या निष्कर्ष निकाला है यहाँ पे, कैपिटल टी स्मॉल टी दोनों पौधे लंबे हैं और जबकि स्मॉल टी स्मॉल टी छोटे पौधे होते हैं। टी की एकल प्रति पौधे को लंबा बनाने के लिए पर्याप्त है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको नोट करेंगे। जबकि बोने पौधे के लिए दोनों स्मॉल टी होने चाहिए, जैसे हमने पेयरिंग देखी, एक कैपिटल टी कैपिटल इसको भी हमने लंबा बोला, कैपिटल टी स्मॉल टी, एक भी अगर कैपिटल टी होगा किसी भी पेयर के अंदर वो सफिशिएंट है कि उसको हम लंबा पौधा ही मानेंगे। तो कैपिटल टी प्रभावी लक्षण है जो दिख रहा है, हर एक पीढ़ी में दिख रहा है, पहली में भी दूसरी में भी, और स्मॉल टी अप्रभावी लक्षण है। एकल संकरण में जो फर्स्ट पीढ़ी में प्रभाविता का नियम लागू होता है, जबकि एफ टू में पृथक्करण के नियम का पता चलता है कि जो पीछे से जो जीन्स आ रहे पेरेंट्स से वो एक पीढ़ी में ना दिखाई दे के वो दूसरी पीढ़ी में ज़रूर दिखाई देते हैं। तो ये पृथक्करण का नियम है और पहले वाले में प्रभाविता का नियम है। उसके बाद जब हम डाई हाइब्रिड क्रॉस की बात करते हैं तो दो पौधों के बीच क्रॉस हाइब्रिड किया जाता है विपरीत लक्षण वाले। माना कि इसमें अब हम दो दो करेक्टर्स लेंगे <clears throat> पौधे के, एक है गोल और हरा, गोल है राउंड, जैसे आर से राउंड, are से राउंड, तो एक गोल है, एक पौधे के दो लक्षण और दो पौधे अलग अलग लेंगे, राउंड और हरा। मतलब पहले जो द्विसंकरण जब हम करते हैं, बाई हाइब्रिडाइजेशन करते हैं, क्रॉस करते हैं, तो राउंड अगर इसमें प्रभावी है तो हरा इसके अंदर अप्रभावी लक्षण होगा, स्मॉल ले लेंगे इसमें। अगर ये राउंड है तो ये झुर्रीदार होगा तो उसमें स्मॉल आर स्मॉल आर, अगर ये हरा है तो दूसरे के अंदर दूसरा करेक्टर हम ले सकते हैं, पीला बीज हो सकता है येलो से कैपिटल वाई कैपिटल वाई। और जब हम इसका क्रॉस हाइब्रिड अलग अलग इसके गैमेट्स देखेंगे तो इन दोनों को मिलाने के बाद एक ही फर्स्ट जो संतान आएगी वो capital R small R capital Y small Y, मतलब गोल और पीले बीज आएंगे, ये फर्स्ट पीढ़ी के अंदर आएंगे। जब हम इसको अलग अलग देखेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये पेयरिंग मिलेगी। तो इस पेयरिंग में मिलने के बाद फिर हम सेकंड जनरेशन में जाएंगे, इसका स्वपरागण कराएंगे, तो यहाँ पर सेम पौधा लेंगे राउंड एंड येलो, तो राउंड एंड येलो लेंगे तो इस तरीके से आप पेयरिंग इसके अंदर अगर आप देखोगे इसके गैमेट्स होंगे आर आर, इसके गैमेट्स हो जाएंगे कैपिटल वाई स्मॉल वाई, फिर इनको क्रॉस करेंगे तो आपको किस तरह की पेयरिंग मिलेगी, एक आर वाई मिलेगी, उसके बाद एक R capital R small Y, फिर स्मॉल आर कैपिटल वाई और स्मॉल आर स्मॉल वाई। इस तरीके से यहाँ पे पेयरिंग है वो लगा देंगे। चार इधर रख दिए और चार इधर रख दिए, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको इस तरह की, जैसे हमने पहले में किया था, अब यहाँ पे दो करेक्टरिस्टिक्स हैं, बाई हाइब्रिडाइजेशन है, द्विसंकरण क्रॉस है, तो आपको इस तरह के अलग अलग फिनोटाइप और जीनोटाइप है वो अलग अलग मिलेंगे। और फिनोटाइप और जीनोटाइप के अंदर अगर हम इसको थोड़ा सा देखेंगे ध्यान से तो इसमें नौ nine is to nine is to three is to three is to one की फॉर्म में फिनोटाइप्स मिलेंगे। मतलब नौ जो पौधे होंगे वो गोल और पीले होंगे, तीन पौधे गोल और हरे होंगे, तीन पौधे झुर्रीदार और पीले होंगे और एक पौधा होगा झुर्रीदार और हरा। तो प्रभावी लक्षण में गोल और पीले के ज़्यादा पौधे आपको दिखाई देंगे।
और इसमें जो नेक्स्ट पीढ़ी है उसका अगर हम स्वतंत्र वंशागत का नियम है वो दिखाई देगा इसके अंदर। जीनोटाइप्स देखने हैं तो इसमें और अच्छे तरीके से उसको हम एक्सपेंड कर सकते हैं। यहाँ से निष्कर्ष क्या निकला कि जो गोल और पीले बीज है वो प्रभावी है। जैसे मैंने अभी बताया कि आ, ये वाला आर आर वाई वाई इसमें ये प्रभावी ज़्यादा है और क्योंकि एफ़ वन पीढ़ी में दिखाई दी है ये वाले फ़र्स्ट गोल और प्रभावी एफ़ वन पीढ़ी में दिखाई दिए। एफ़ टू पीढ़ी में संतान के अवलोकन से पता चलता है कि जो गोल और झुर्रीदार है और जो पीले और हरे लक्षण है वो स्वतंत्र रूप से वंशागत हुए हैं, उनको स्वतंत्र रूप से आगे गए हैं, इसलिए मेंडल ने इसे स्वतंत्र वंशागति का नियम भी बताया है। तो दो ये आपके एग्ज़ाम्पल हैं मेंडल के, एक द्विसंकरण का, एक मोनोसंकरण का, इनमें से कोई भी एग्ज़ाम में आ सकता है, तो दोनों की प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद आता है लिंग निर्धारण। गुण सूत्र क्या होते हैं? हर एक मनुष्य के अंदर तेईस पेयर गुण सूत्र होते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, ट्वेंटी थ्री मतलब फोर्टी सिक्स गुण सूत्र हर एक के अंदर होते हैं, जिनमें से बाईस जोड़े गुण सूत्र पुरुष और महिला दोनों में समान होते हैं, मतलब चवालीस सेम रहेंगे क्रोमोसोम्स, लेकिन जिनमें से जिनको हम ऑटोसोम्स कहते हैं, जो सेम होंगे वो ऑटोसोम्स होते हैं, लेकिन गुण सूत्रों की एक जोड़ी जो पुरुष और महिला दोनों में भिन्न होती है वो लिंग का निर्धारण करती है, उसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं। जैसे मेल के अंदर जो लिंग लिंग निर्धारण की प्रक्रिया है उसमें संतान में आधे गुणसूत्र अपनी माता से लेता है बच्चा और आधे गुणसूत्र पिता से लेता है। तो माना कि अगर 22 है, 22 दोनों के अंदर सेम है मेल और फीमेल के अंदर, लेकिन एक गुणसूत्र वो अलग है, एक अलग है, माना कि एक्स वाई है और एक एक्स एक्स है, एक गुणसूत्र अलग है। तो इसमें 11 फादर से लेंगे, 11 मदर से, और एक इनमें से हो जाएगा, पेयर हो जाएगा। तो total twenty three pair of chromosomes वो बच्चे के अंदर कैरी फॉरवर्ड होते हैं। इसलिए जब भी सभी बच्चे, चाहे लड़का हो या लड़की, अपनी माँ से एक्स क्रोमोसोम प्राप्त करता ही करता है, क्योंकि मदर के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। मदर और फादर के अंदर अगर हम देखेंगे, मदर और फादर में डिफरेंस क्या होता है, अगर हम फादर की बात करें और मदर की बात करें तो फादर के अंदर एक्स वाई क्रोमोसोम्स होते हैं और मदर के अंदर सिर्फ एक्स एक्स है। तो बच्चा अपनी माँ से एक्स गुण सूत्र तो लेगा ही लेगा, लेकिन पिता से वो ऑप्शन उसके पास कि वो एक्स चाहेगा या वाई लेगा। अगर वो एक्स एक्स क्रोमोसोम लेता है, एक्स एक्स लेता है, तो वो गर्ल चाइल्ड पैदा होती है, और वो एक्स वाई लेता है तो बॉय चाइल्ड पैदा होता है। तो यहाँ से कौन निर्धारित करता है हमारे समाज में जो मिथ है वो क्या है कि आप लेडी को हमेशा ही इस तरह से बोला जाता है कि ये लड़का पैदा नहीं कर सकती, तो लड़का पैदा करने का चांस किसके पास ज़्यादा है? फादर के पास, क्योंकि फादर के पास दोनों गुण है, एक्स भी और वाई भी।
और यदि संतान पिता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त करती है तभी लड़की होगी और वाई से प्राप्त करता है तो लड़का होगा। तो संतान बनने की प्रक्रिया में नर और मादा जनकों की बराबर भागीदारी होती है, इसलिए लड़का लड़की होने की संभावनाएँ भी बराबर होती हैं, जो कि पिता से प्राप्त गुणसूत्र पर निर्भर करती है, न कि माता के गुणसूत्रों पर। माता के गुणसूत्र बच्चे के अंदर होंगे ही होंगे। अब इसके अंदर ये देख सकते हो आप, नर मादा जो युग्मक है, क्रोमोसोम जाइगोट्स है, वो एक्स और वाई है। मदर के अंदर सिर्फ एक्स है हुआ, तो एक्स के चांसेस एक्स के साथ मिलेंगे तो गर्ल चाइल्ड है, मादा बच्चा होगा, और अगर एक्स और वाई मैच करेंगे तो नर होगा। ये आपको डायग्राम बनाना आना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके आपके लिंग निर्धारण में हमेशा पूछा जाता है कि डायग्राम सहित बताइए। तो लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेदार कौन है ना, ये क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले वातावरण, जिस तापमान पर निषेचन होता है, अंडों को रखा जाता है, वो लिंग निर्धारण है, करता है। जैसे कछुओं में, कछुओं के अंदर कुछ जो एनिमल्स होते हैं उनमें तापमान पर डिपेंड करता है कि उसका टेम्परेचर कितना है। दूसरा होता है आनुवांशिक, जो लिंग गुणसूत्र की जोड़ी है वो लिंग को निर्धारित करती है। महिला में एक्स एक्स होते हैं, पुरुष के अंदर एक्स वाई होते हैं। तो इस तरीके से लिंग को निर्धारित किया जाता है। तो आप इसमें क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर सकते हो कि अपने मनुष्यों में एक लड़के के जन्म की परसेंटेज संभावना है तो 50% संभावना है कि एक लड़की का जन्म होगा। इस कथन की पुष्टि कीजिए। तो आपको डायग्राम समेत इसको समझाना है। ड्रैगन फ्लाई में नर में इतने हैं, मादा में गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसको एक्सप्लेन करेंगे। ए नर फ्लाई को एक्स गुणसूत्र अपनी माता से मिला या पिता से, बी किससे मिला, किस कितने प्रकार के युग्मक बना सकते हैं, और सी नर फ्लाई कितने प्रकार के युग्मक बना सकती है। तो इसको आप आइडेंटिफाई करके इसको प्रैक्टिस करेंगे। तो ये आपका इस बार का सीबीएसई के अंदर इतना ही आएगा। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए मिलते हैं next time. Thank you so much.